हेलो दोस्तों, Mustufa's Helping Hand में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जिस तरह से कल की वीडियो इंपॉर्टेंट थी उसी तरह से आज की वीडियो भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि Immigration में कौन से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं और लोगों को पूछे गए हैं। क्योंकि गाइस बहुत दिनों पहले मैंने मेरी इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट करी थी जिसमें मैंने पूछा था सबसे कि आपका Immigration एक्सपीरियंस मुझसे शेयर करिए जिससे मैं और लोगों की हेल्प कर सकूं। तो बहुत सारे लोगों ने उनका एक्सपीरियंस शेयर किया और उसमें से मैंने कुछ टेन क्वेश्चन निकाले हैं जो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ठीक है, दो तीन क्वेश्चन ऐसे भी है गाइस के जो किसी को भी नहीं पूछे गए, सिर्फ एक दो जन को पूछे गए हैं और वो पूछे जाते भी नहीं है। फिर भी ऐसा मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करने चाहिए, तो आज वो भी क्वेश्चन आपसे शेयर करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो गाइज अगर आपने कल की वीडियो यानी कि डॉक्यूमेंटेशन की वीडियो आपने नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक रखी है, जाके ये वीडियो फिनिश करके एक बार देख लेना। क्योंकि गाइज मैंने उसमें बताया है आपको कि Immigration के टाइम ऑफिसर आपसे कौन से डॉक्यूमेंट मांग सकता है। ऐसे टोटल आठ डॉक्यूमेंट है जो आपसे ऑफिसर डिमांड कर सकता है। ठीक है, और मैंने ऐसी ट्रिक भी बताई है कल के वीडियो में कि जिससे आप नर्वस भी नहीं होंगे और आपका जो Immigration है वो ईजीली फिनिश हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो कल की वीडियो और आज की वीडियो दोनों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं आज की वीडियो की। तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि कौन से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आप प्रिपेयर होके जाओ। ठीक है दोस्तों, और मेरी आपसे एक सलाह है, एक एडवाइस है कि गाइस ये प्रोसेस बहुत सिंपल प्रोसेस होता है, हम लोगों ने उसको डिफ़िकल्ट बना दिया है। ठीक है, टेंशन लेके और लोगों की बातें सुन करके ऐसा होता है, डिपोर्ट कर देते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। वो बहुत ही अच्छे लोग होते हैं जो आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होने देंगे। जब तक उनको ऐसा नहीं लगेगा कि आप एक फ्रॉड तरीके से Canada में एंटर हुए हो, तब तक आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होने वाला है। ठीक है, तो बिंदास आपका Immigration में जाइए, Immigration ऑफिसर के सामने जाइए, कभी नर्वस मत हो। क्योंकि गाइस मैं मानता हूँ वहाँ तक वो लोग एक या दो क्वेश्चन पूछते हैं, उससे ज़्यादा क्वेश्चन भी नहीं पूछते हैं। ठीक है, लास्ट में बताता हूँ कि मेरा एक्सपीरियंस Immigration के टाइम कैसा था, और साथ में जिनकी कीड है उनके लिए भी एक ट्रिक भी बताने वाला हूँ जिससे उनको सबसे कम क्वेश्चन ऑफिसर पूछेगा। ठीक है, तो बने रहिए मेरे साथ, वीडियो को एंड तक देखना। और गाइस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे आपको हमारी वीडियो रेगुलरली मिलती रहे। और गाइस ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो हम डेली संडे मंडे पोस्ट करते हैं और डेली बेस पर आपके साथ SOWP की पीपीआर भी शेयर करते हैं, जिससे आपको ये पता चले कि कौन सी सीरीज़ के अभी रिजल्ट्स आ रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए बिना देरी करे वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं। चलिए, सो गाइज मैंने उसकी कुछ लिस्ट बनाई है, दिखा रहा हूँ आपको। तो मैंने कुछ टेन क्वेश्चन निकाले हैं क्योंकि मुझे सेवेंटी टू एटी लोगों ने रिप्लाई किया था, उनके एक्सपीरियंस शेयर करे थे और उसमें से काफ़ी लोगों को जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो ऑलमोस्ट सेम थे, ठीक है। तो उसमें से मैंने कुछ टेन क्वेश्चन निकाले हैं और वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। लास्ट के जो क्वेश्चन है वो ऐसे क्वेश्चन है जो बहुत ही रेयर पूछे गए हैं, बहुत ही रेयर, ठीक है। फिर भी मुझे ऐसा लगा कि आपके साथ शेयर करने हैं तो कर लेता हूँ, ठीक है। तो गाइस आज का फर्स्ट क्वेश्चन है जो आपको पूछे जाते हैं, बहुत कॉमन, ये कॉमन क्वेश्चन बता रहा हूँ। फर्स्ट सिक्स क्वेश्चन है बहुत कॉमन है, वो आपसे पूछे ही जाएंगे, ठीक है, पूछते ही है, ठीक है, ओके। तो फर्स्ट है what kind of work permit you have, यानी कि आपके पास कौन सी वर्क परमिट है, ठीक है। अगर आप SOWP में आ रहे हैं तो आपके पास होगी स्पाउजल ओपन वर्क परमिट, ठीक है। तो आपको सिंपली उनको बोलना है कि I have a spouse open work permit, यानी कि SOWP, या आप बोल सकते हो ओपन वर्क परमिट, राइट। तो आपका ये फर्स्ट क्वेश्चन था। कभी भी नर्वस नहीं होना है, आराम से उनकी बात सुननी है और आराम से उनको आंसर देना है। वो कोई आपका एग्जामिनर नहीं है कि आपको फेल कर देगा या डिपोर्ट कर देगा, कुछ नहीं करने वाला है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए आप किस बेसिस पे यहाँ पे आए हो, ठीक है। तो आपको पूछेगा आपके पास कौन सी वर्क परमिट है, तो आप स्टूडेंट में आए हो तो बोलो स्टडी वीज़ा या स्टडी परमिट, और अगर आप विजिटर पे आए हो तो बोलो विजिटर वीज़ा, और अगर आप आए हो वर्क परमिट यानी कि स्पाउजल ओपन वर्क परमिट, तो आप उनको बोलो कि I have a spousal open work permit यानी कि डिपेंडेंट वीज़ा, राइट। तो ये था first question. Second question, what is your wife doing here, ठीक है। वाइफ या हस्बैंड जो भी है, कि मैंने वाइफ लिखा है क्योंकि जो जिसने मुझे रिप्लाई किया था उसने वाइफ लिखा था, तो मैंने भी वाइफ लिख दिया और मेरी भी वाइफ यहाँ पे थी तो मैंने इसलिए वाइफ लिखा है। बाकी आपको पूछ सकते हैं कि what is your husband doing here या what is your wife doing here, ठीक है। तो आपको उसका आंसर देना है she is on study permit और she is on work permit, right. तो दोनों में से जिस जो भी आपके वाइफ और हस्बैंड यहाँ पे करते हो वो आपको उनको बोलना है। अगर स्टडी परमिट खत्म हो चुकी है तो आप बोल दीजिए वर्क परमिट PGWP, ठीक है। और अगर वो स्टडी परमिट पे है तो आप बोलिए स्टडी परमिट पे है, राइट। होता second question. Third question, in which college. अगर स्टडी परमिट पे है तो वो आप आपको नेक्स्ट क्वेश्चन कर सकते हैं इन विच कॉलेज, तो आपको उनकी कॉलेज का नाम पता होना चाहिए, ठीक है। तो वो नाम आप रट लेना, ओके, वो ज़रूरी है गाइस, ठीक है। तो थर्ड क्वेश्चन है कौन सी कॉलेज में आपके वाइफ या हस्बैंड पढ़ते हैं, तो उस कॉलेज का नाम भी आपको आना चाहिए, उसका एड्रेस भी आना चाहिए गाइस। पूछा नहीं है किसी को भी, मगर मैं आपको बताता हूँ कि शायद एड्रेस भी पूछ सकते हैं कि कौन सी स्ट्रीट में है, कहाँ पर है, तो क्या बोलोगे आप, तो आपको सारा कुछ उनकी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, right. Fourth question, in which course, ये भी इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोगों को ये क्वेश्चन पूछा गया है कौन से कॉलेज में है और कौन सा कोर्स यहाँ पे उन्होंने लिया है, ठीक है। तो आपका हस्बैंड और आपके वाइफ ने जो भी कोर्स लिया है वो कोर्स का नाम आपको पता होना चाहिए और आ, कितना साल का है, ठीक है, वो भी पता होना चाहिए। आपकी वाइफ करंटली कौन से सेमेस्टर में है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो ये बात रट लेना, कोर्स, सेमेस्टर और सब आप मैं जो बोला वो कर लेना, एकदम रट के तैयार होके जाना, ठीक है दोस्तों। तो ये था हमारे चार question. Fifth question, who is your employer, ठीक है। तो गाइज ये क्वेश्चन एक ट्रिकी क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आप SOWP में आए हो तो आपका कोई एम्प्लॉयर है ही नहीं, आपको किसी ने हायर किया ही नहीं है, आपके पास जॉब है ही नहीं, तो आपको उनको बोलना है I am on a spousal dependent open work permit, I have no employer, right, so I will be find job now onward, okay. तो ऐसा आपको उनको बता देना है कि हमारे पास जॉब नहीं है अभी क्योंकि हम स्पाउजल ओपन वर्क परमिट पे आए हैं। हाँ, लैंड होते ही वर्क परमिट के साथ हम मैं ट्राई करना स्टार्ट करूंगा जॉब लेने के लिए, ठीक है। तो ये एक ट्रिकी क्वेश्चन है। आप ये क्वेश्चन सुन के आपसे घबरा जाओगे कि ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया, हमारा कोई एम्प्लॉयर है नहीं, तो बिंदास उनको बोलना है, ठीक है। तो ये फिफ्थ वाला क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी था और बहुत सारे लोगों तो नहीं बोल सकता, मगर काफ़ी लोगों को ये पूछा गया है, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। Sixth one, what is your future goal. तो आपको आपका फ्यूचर का गोल उनको बताना है, ठीक है। दूसरे मेरे एक फॉलोअर को ऐसा ही पूछा था गाइस कि what is your future goal, are you doing a job और डूइंग अ बिजनेस, ठीक है। तो आपको उसमें से कुछ भी सिलेक्ट कर लेना है, रैंडमली कुछ भी सिलेक्ट कर लो कि हाँ मैं बिजनेस करूंगा। तो अगर बिजनेस सिलेक्ट करते हो तो आपको बोलना पड़ेगा कि हाँ मेरा बिजनेस ये रहेगा, ठीक है। तो उससे बेटर है आप बोल दो कि मैं फील्ड जॉब करूँगा, ओके। तो जैसे आपको अच्छा लगे वो आप सिलेक्ट कर लेना, ओके। अब ये जो सिक्स क्वेश्चन थे वो बहुत कॉमन थे, काफ़ी लोगों को ये पूछे गए हैं, ओके। तो अब मैं जो सेवेंथ वाला बता रहा हूँ वो कैसा है कि पूछे जाता भी है और नहीं भी जाता है, तो मोस्ट कॉमनली नहीं पूछा जाता है, ठीक है। फिर भी मैं आपके साथ शेयर इसलिए कर रहा हूँ कि मुझे थोड़े नए लगे, यूनिक लगे, मैंने कभी सुने नहीं थे ऐसे क्वेश्चन, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ओके। तो सेवेंथ वन है what is your current home address in Canada. तो आपका जो भी एड्रेस है Canada का वो आपको दिखाना है, यानी कि वाइफ के हस्बैंड ने आपके लिए जो हाउस लिया है, जो नया हाउस लिया होगा Canada में रेंट पर, तो वो हाउस का आपको एड्रेस उनको बता देना है। तो एड्रेस भी एक बार ध्यान से रट के जाना, ओके। पूछते नहीं है कोई, मैंने इतने सारे लोगों से बात की मगर एक इंसान ने मुझे ये वाला क्वेश्चन बताया कि मुझे ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो मगर ये क्वेश्चन पूछा जाता नहीं है, फिर भी रिस्क क्यों लेना, बता देना, याद करके जाना, okay. Eighth one, When you leave Canada, ये पूछते भी है और नहीं भी पूछते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर है जब मेरी वर्क परमिट ख़त्म होगी तब मैं लीव कर दूंगा, ठीक है। तो ये रहेगा उसका आंसर। और ध्यान से बोलना, क्योंकि आपको ये ऐसा ही मत बोलना कि वर्क परमिट ख़त्म होने के बाद मैं एक्सटेंशन कर लूँगा, ये नहीं, ठीक है। आपको सिंपली बोलना है कि आप जो मुझे वर्क परमिट देने वाला हो वो वर्क परमिट जैसे ही ख़त्म होगी वैसे मैं Canada लीव कर दूंगा। गाइस कोई आपको पूछने नहीं वाला, ठीक है, कि आपने Immigration टाइम ऐसा बोला था कि आप वर्क परमिट ख़त्म होने के बाद आप Canada छोड़ दोगे, ऐसा बोला था, तो आप क्यों नहीं छोड़ रहे हो, कोई नहीं पूछने वाला। तो आपको ऐसा ही बोलना है कि आप जो वर्क परमिट मुझे देने वाले हो वो जब ख़त्म होगी तब मैं Canada लीव कर दूंगा, ओके। ऐसा मत बोलना कि मैं एक्सटेंशन लूँगा, एक्सटेंशन के बाद पीआर लूँगा, नहीं मिले तो मैं Canada छोड़ दूंगा, ये सब मत बोलना, ओके। अब है नाइन्थ वन, ये बहुत कम सुनने, बहुत कम सुनने में आया है कि ऐसा भी कोई क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। देखिए, I want to check is your marriage genuine और not, where is your wife. ऐसे एक मेरे फॉलोअर को पूछा गया था कि आप मुझे आपके मैरिज जेन्यून है कि नहीं वो चेक करने हैं, तो आपके वाइफ किधर है, वेयर इज़ योर वाइफ. तो उसने बोला she is outside of airport. तो बोला, तो उन्होंने आगे पूछा उनको कि कॉल हर, यानी कि वीडियो कॉल करो। तो वीडियो कॉल किया और उन्होंने बात सुनी, ऑफिसर जो बैठे थे उन्होंने बात सुनी, तब उन्होंने वर्क परमिट दिया था। ये बहुत रेयर है, बहुत रेयर, यानी कि मैं बोलूँ तो वन थाउजेंड लोगों में भी एक को भी नहीं पूछेंगे, ठीक है। मगर पता नहीं उन्होंने उसको ये क्वेश्चन क्यों पूछा, यानी कि ये ऐसा करने को क्यों बोला, मुझे नहीं पता है, ठीक है। ऐसे कभी आज तक कभी किसी को नहीं बोला है, मगर उनको बोला था, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ओके। तो ये तो आप भूल जाओ कि आपसे पूछने वाले हैं। तो नाइन्थ वाला तो मैं ऐसे ही रख दिया है कि आपको बता दूं जस्ट फॉर फन, मगर जो पहले सिक्स क्वेश्चन थे वो बहुत ही कॉमन थे, वो पूछे ही जाते हैं, ठीक है। तो आप ये बात का ध्यान रखना और रट के जाना, जो मैंने बोला है कि आप रट के जाओ वो रट के ही जाना, ठीक है, वो आपसे पूछ सकते हैं, ओके दोस्तों। तो ये थे लोगों के सर्वे जो मैंने किए थे, मेरे फॉलोअर्स को पूछा था, उन्होंने मुझे कुछ क्वेश्चन दिए थे, उनके पास जो एक्सपीरियंस हुआ था वो उन्होंने मेरे साथ शेयर किया था, तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब गाइज मैं मेरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो गाइज जब मैं वैंकूवर एयरपोर्ट पहुँचा था तो Immigration का टाइम हुआ, मैंने एक लंबी सी लाइन थी, तो हम लोग, मैं और मेरी डॉटर बैठे वहाँ पे, और वहाँ पर आ, दो तीन फैमिली और थे जिसके पास कीड थे। सो गाइस जब हम बैठे थे तब एक ऑफिसर आई और उन्होंने जितने भी कीड वाले फैमिली थे ना जिसके पास चाइल्ड था, उनके पास से पासपोर्ट ले लिया, ठीक है, और उनको पर्सनली अलग लाइन में बुला दिया, ठीक है। और उसके बाद कोई भी क्वेश्चन हमें नहीं पूछा है। और गाइज आपको एक काम ये करना है, हर जगह ऐसा नहीं होगा कि आपके पास आएंगे पासपोर्ट ले लेंगे, आपको अलग लाइन में बुला देंगे। मैंने काफ़ी लोगों से बात की तो उन्होंने ऐसा बोला कि नहीं हमको ऐसा कुछ भी नहीं किया था, मगर मेरे टाइम ऐसा हुआ था, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ।
तो गाइस ज़रूरी नहीं है कि आपका भी पासपोर्ट ले लेंगे और अलग लाइन में बुलाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए एक अच्छी सी ट्रिक दिखाता हूँ आपको। तो आपको क्या करना है कि आपके चाइल्ड को जब भी आपका टर्न आता है Immigration का, तो आपको आपके चाइल्ड को नीचे नहीं रखना है, ठीक है। उसको उठा लीजिए हाथ में, ठीक है। हाथ में जो उठा लोगे तो ऑफिसर आपको एक सिंगल क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक है। पूछेगा तो शायद क्यों आए हो पूछ लेगा, आपकी वाइफ क्या कर रही है वो पूछ लेगा, मगर डीप में कोई क्वेश्चन या ऐसा ट्रिकी क्वेश्चन कोई भी नहीं पूछेगा। तो ये मेरी आपकी एडवाइस है कि आप आपके चाइल्ड को लेके जा रहे हो Immigration में तो उसको उठा लीजिए, नीचे मत रखिए और उठा के ही उसको डॉक्यूमेंट जो मांगे वो दीजिए। उसको ऐसा लगना चाहिए कि आपको स्ट्रेस पड़ रहा है, ठीक है। तो आपको कोई भी डॉक्यूमेंट भी नहीं मांगेंगे और डायरेक्ट बोल देंगे आपको आपकी वर्क परमिट दे देंगे और बोलेंगे you may go now, all the best. Okay, तो हम बात करते थे मेरी, तो वो ऑफिसर आए, उन्होंने मेरा पासपोर्ट ले लिया और हमको एक अलग लाइन बुलाया। मेरे आगे एक फैमिली था, उससे भी कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा, डायरेक्ट जैसे नाम बोला, जैसे मेरा सरनेम है मंसूरी, तो मैंने बोला मिस्टर मंसूरी, तो मैं गया वहाँ पे, ठीक है। और उन्होंने डायरेक्ट मेरा पासपोर्ट और वर्क परमिट दोनों की, मेरी और डॉटर की जो परमिट आती है वो पासपोर्ट में रख के पासपोर्ट मुझे दे दिया और बोल दिया ऑल द बेस्ट, ठीक है। तो मेरे से एक सिंगल क्वेश्चन भी Immigration पे नहीं पूछा है। तो जिसके पास चाइल्ड है तो उनको उठा लेना है, वो मेरी एडवाइस है आपसे, एक ट्रिक है, यूज़ करिए, डेफिनेटली आपको फ़ायदा होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये थी आज की वीडियो, अच्छी लगे, कंटेंट अच्छा लगे, एफर्ट अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करके जाना, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नई मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।